हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जिन स्टूडेंट्स ने पीटीईटी का जो फॉर्म लगाया था और उसके बाद काउंसलिंग करवाई थी, काउंसलिंग में हिस्सा लिया था और उनका किसी भी वजह से आपका जो एडमिशन नहीं हो पाया है, दो वर्षीय बीएड और चार वर्षीय बीएड, तो इसमें फ़ीस रिफंड की जो प्रक्रिया है वो स्टार्ट कर दी है। तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि फ़ीस रिफंड किन किन स्टूडेंट्स को होने वाली है, सारी बातें इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि इस तरह की अपडेट आपको इस चैनल पे मिलती रहेगी। तो देखो, एक जो नोटिस जारी हुआ है जयनारायण व्यास यूनिवर्सिटी के द्वारा, जिसमें जिसके द्वारा आपकी जो पीटीईटी एग्जाम है वो कंडक्ट करवाई जाती है। तो इसमें देख सकते हो आप फीस रिफंड हेतु नियम, मतलब कौन-कौन से जो स्टूडेंट है उनको फीस रिफंड कर दी जाएगी। संशोधित दिनांक आठ दो दो हज़ार तेईस से पंद्रह दो दो हज़ार तेईस, मतलब आपकी जो ये डेट है वो आठ फरवरी से लेकर पंद्रह फरवरी तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। तो इसमें देखो कौन-कौन से नियम है। पीटीईटी 2022 चार वर्षीय बीए बीएड और बीएससी बीएड पाठ्यक्रम व दो वर्षीय बीएड पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु काउंसलिंग में भाग लेने वाले निम्नलिखित अभ्यर्थी विद्यार्थी फीस रिफंड के पात्र है। मतलब आपकी दो वर्षीय बीएड हो या चार वर्षीय बीए बीएड या बीएससी बीएड हो, तो उनको उनके जो स्टूडेंट है जो इसमें कुछ दी गई है शर्तें, तो वो वो अभ्यर्थी या विद्यार्थी है वो पात्र होंगे। एक तो देखो अभ्यर्थी जिन्हें महाविद्यालय आवंटन नहीं हुआ, महाविद्यालय आवंटन हो गया परंतु महाविद्यालय में रिपोर्टिंग नहीं हुई हो, मतलब पहली कंडीशन तो आपको अगर कॉलेज ही नहीं मिला, कॉलेज अलॉटमेंट नहीं हुआ या फिर आपकी रिपोर्टिंग नहीं हो पाई है, तो आप मतलब इसके लिए फीस रिफंड के लिए पात्र हो। उसके बाद देखो प्रवेशित विद्यार्थी अभ्यर्थी जिनका रजिस्ट्रेशन शुल्क पाँच हज़ार अथवा प्रवेश शुल्क बाईस हज़ार के एक से अधिक शुल्क जमा हुए हो, मतलब जिनके दो बार अगर कोई शुल्क जमा हो गए या तीन बार हो गए, एक से अधिक बार हो गए, तो वो वापस से फीस रिफंड पा सकते हैं। उसके बाद देखो विद्यार्थी जिनका प्रवेश काउंसलिंग के तहत हुआ था परंतु अपवर्ड मूवमेंट के तहत आवंटित महाविद्यालय में प्रवेश नहीं लिया गया। उसके बाद देखो अगली कंडीशन है विद्यार्थी जिनके प्रवेश के पश्चात मृत्यु हो गई हो, विद्यार्थी के परिजन को विद्यार्थी का मृत्यु प्रमाण पत्र एवं महाविद्यालय प्रवेश रद्द पुष्टि रसीद प्रस्तुत करनी होगी। मतलब बाई चांस किसी के साथ ऐसा नहीं हो, लेकिन बाई चांस किसी स्टूडेंट्स की आ, मतलब काउंसलिंग के बाद डेथ हो गई हो तो उसके लिए भी वो फीस रिफंड प्राप्त कर सकता है। उसके बाद देखो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग नई दिल्ली के कार्यालय आदेश, ये जो है डेट दो अगस्त 2022 एंड ये जो आपको दे रखा है, इसके तहत चार वर्षीय बीए बीएड बीएससी बीएड पाठ्यक्रम एवं दो वर्षीय बीएड पाठ्यक्रम महाविद्यालय में प्रवेश होने के पश्चात अन्य पाठ्यक्रम में प्रवेश लिया है या अन्य किसी कारणवश महाविद्यालय से प्रवेश रद्द करवाया गया है, विद्यार्थी को महाविद्यालय से प्रवेश रद्द पुष्टि रसीद देनी होगी। मतलब बाई चांस कोई भी दूसरी जगह पे अगर कोई विद्यार्थी एडमिशन ले लेता है और इस वजह से अगर वो बीएड वगैरह नहीं करना चाहता तो उसको भी मतलब फीस रिफंड हो सकती है, लेकिन उसको प्रवेश रद्द होने की पुष्टि की रसीद देनी पड़ेगी। उसके बाद देखो, फीस रिफंड के पात्र अभ्यर्थी दिनांक 8 फरवरी 2023 से 15 फरवरी 2023 तक पीटीटी 2022 की अधिकृत website W W W dot P T P T T Raj दो हज़ार बाईस डॉट कॉम एवं W W W dot P T T Raj दो हज़ार बाईस dot O R G dot O R G पर अप्लाई कर अप्लाई फॉर रिफंड ऑप्शन पर क्लिक करके अपने पीटीटी 2022 के रोल नंबर, काउंसलिंग आईडी जो अभ्यर्थी के पीटीटी 2022 के परीक्षा परिणाम में दर्शित है, स्वयं का नाम, पिता का नाम, माता का नाम एवं जन्म तिथि लॉगिन कर स्वयं अपने बैंक खाते की संपूर्ण विवरण यथा खाता संख्या, बैंक का IFSC code, bank passbook, cheque book तथा स्वयं का पता संबंधित दस्तावेज यथा Aadhaar card, driving licence, voter ID card, fees जमा चालान की प्रतिलिपि एवं ट्रांजैक्शन आईडी आवश्यक रूप से अपलोड करें। मतलब ये कुछ डॉक्यूमेंट्स है जो आपको जमा करवाने पड़ेंगे, कुछ इन्फॉर्मेशन है जो आपको फिल करनी पड़ेगी, उसके बाद आपकी फीस रिफंड हो जाएगी। उसके बाद देखो, शुल्क रिफंड संबंधित समस्त कार्य ऑनलाइन आवेदन के अनुसार ही होंगे। इस हेतु पीटीटी कार्यालय में अनावश्यक व्यक्तिगत संपर्क करने की आवश्यकता नहीं है। मतलब सारी जो प्रोसेस है वो ऑनलाइन है, ऑफलाइन किसी भी प्रकार की कोई भी मतलब ऐसे आवेदन नहीं किए जाएंगे। उसके बाद देखो, रिफंड केवल अभ्यर्थी एवं स्वयं माता पिता व आवेदन करने वाले बैंक खाते में ही किया जाएगा, जिसकी संपूर्ण जिम्मेदारी विद्यार्थी की स्वयं की होगी। उसके बाद देखो, जिन अभ्यर्थियों का प्रवेश किसी भी महाविद्यालय में कंफर्म हो गया, ये फीस रिफंड के पात्र नहीं होंगे। मतलब जिनका एडमिशन हो गया है, कंफर्म है, तो वो फीस रिफंड के पात्र नहीं होंगे। तो इस तरह से ये कुछ शर्तें हैं जिसके अंतर्गत आप अपनी जो पीटीटी की जो फीस है वो वापस से प्राप्त कर सकते हो। तो इस तरह की अपडेट थी, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।